हेलो फ्रेंट्स मैं एड्वोकेट अमित पुरी आज आपां गल करांगे एक बहुत ही इंपॉर्टन टॉपिक बारे एक महत्वण विशे बारे जो की सिद्धा आम जनता नाल ते अपने समाज नाल संबंदित है आज आपां गल करांगे P.A.E.L. बारे जाने की पब्लिक इंटरस्ट लिटिगेशन आम पाशा विच कहिए ता जन हित याचिका आज आपां गल करांगे जन हित याचिका है की इसनू कद दायर किता जा सकदा है नमबर टू इसनू कोण कोण दायर कर सकदा है नमबर थ्री इसनों किस अदालत विच डायर किता जा सकदा है नमबर फोर जन हितियाचिका डायर करनली की शर्ताहन जिना दा त्यान रखन दी लोड है ते नाल ही आपा देखांगे जन हितियाचिका किस तरीके नाल अपने समाज लई लाब दायक है सब तो पहला आपा देखते हैं जन हितियाचिका की है जन हितियाचिका एक अजेह कनूनी तरीका है जिस विच समाजिक मुद्यानूं जोकी आम जनतानाल सिद्धे सम्मंदत हनु जिना दा आम लोकां दी जिंदगियां ते डुंगा असर पेंदा है एजे मुद्यानूं जन हितियाचिका दे रूप विच अदालत विच दायर किता जान्दा है ता जोकी आम जनता दा ते समाज दा पला हो सके ते समाज विच एक सकरात्मक्ता दा महोल बणेया रवे हुन आपक गल करांगे जन हितियाचिका जाने की पब्लिक इंटरस लिटिगेशन कदों दायर किती जा सकती है जो जन हितियाचिका है इसनों उदों दायर किता जा सकता है ज़द कुछ अपने समाज विच लगातार गलत वापर रहा होए जीवें की कोई सरकारी विपाग अपनी बंदी जिम्मेवारी सही टांग नाल पूरी ना कर रहा होए जा कोई सरकारी विपाग अपनी कारवाई ता कर रहा होए पर गैर कनूनी तरीके नाल जा समाज विच फैली कोई समाजी कुरीती जिदा समाज ते आम जनता दी जिंदगी ते एक नकरात्मक असर पैर रहा है तां एजे किसे भी मुद्दे नू लेके जिदा परभा लोकां ती जिंदगीयां ते पैंदा है आजे किसे भी मुद्दे नो लेके कोट विच जन हितियाची का दायर किती जा सकती है ताँ जो कि लोका नो नियाय दिवाया जा सके उदहारन दे तोरते जी आपां देखिए जे आपां देखिए कि जितना म्यूंसिपल कमेटी शहर विच सड़कां दा काम शिरू कर देवे पर उसका हमनो विच वचाले ही चड़ देवे ते उस करके जनता परशान हो रही हो वे जा आपां देखिए जितना टोल टेक्स कंपनिया ने अजकल हरे एक पासे जाईए ता टोल टेक्स लगे होए ने ते अपने तो टोल टेक्स वसूल ले जान दा है पर कई थामत देखनों मिल दा है कि कई कई साल लंगन तो बाद भी कंपनिया टोल टेक्स लेंदिया रंदिया ने ते जे कदे देखन नों मिले किसे टोल्टेक्स कंपनी थी मियाद लंग चुकी है ते यो फिर भी गैर कनूनी टांगना लोका तो टोल्टेक्स वसूल रही होए ता एह जे किसे मुद्दे नों लेके जो की सिद्धा जनता नाल जुड़े होए हैं अपने देखते हैं जन हितियाची का कोण कोण दायर कर सकता है जदों वी कोई मुद्दा सिद्धा आम तोर ते जनता नाल जुड़े होंदा है जा समाज नाल जुड़े होंदा है जस नाल आम जनता नों परशानियादा सामना करना पहरे होंदा है तां आम जनता अपस विच रल के जा आम जनता विचों कोई कल्ला बंदा वी जा कोई गैर सरकारी संस्था वी आम जनता दे बहाफ दे कोट विच जन हितियाचि का दायर कर सकती है तां जो की आम जनता दा पड़ा हो सके एता हुई आम नागरिका दे हक दी गल इस दे नाल ही अदालता कोल वी एए अधिकार है कि ओ अपने आप किसे एहजे मुद्दे दा संग्यान ले सकते हन जद अदालत नो लगे कि कोई मुद्दा आम जनता दी जिन्दगी नाल जुड़ा होया है ते जिस विच न्याय करंदी लोड है तां अदालता खुद ही मतलब अपने आप ही किसे भी एहजे मुद्दध संग्यान लेके जनता दे पले दी गल कर सकती हन होनों आपने गल करांगे कि जन हितियाचिका किस अदालत विच दायर किती जा सकती है जन हितियाचिका किसे वी राजदी सर्वच अदालत जीमे की हाई कोट जा देश दी सर्वच अदालत जीमे की सुप्रीम कोट विच सिद्धे तोरते दायर किती जा सकती है तांकि समाज़दा पला हो सके तिस समाज विच एक परबावी बदलाव लेंदा जा सके जन हितियाचिका दायर करन लगे कुछ शर्ताहन जनादा त्यान रखन दी लोड है जिमे की जन हितियाचिका राज नितिनल प्रेरित ना होए उस्तो बाद जन हितियाचिका विच कोई सवार्थी लाब लुक्या होया ना होए उस्तों बाद जन हितियाची का दायर करन लगे विकल्पिक साधना दीवर्तों कीती जा चुकी हुए उस्तों बाद जन हितियाची का दायर करन लगे एकको बंदे जा एकको संस्तावलों एकको जही जन हितियाची का पहला तो अदालत विच लंबित ना हुए उस्तों बाद जन हितियाची का दायर करन लगे संबंदत विपा अगनाल बंदी चिठी पतर ते दरखास्तां दित्तियां होईया होन उस्तों बाद जन हितियाची का दायर करन लगे जरूरी ते लोडिंदे कागज पतर कठे कार लए गए होन ताँ जो की लोकादी समस्यानों कोट विच परभावीत्री के नल समझाया जा सके ताँ जो की जनता दा पड़ा हो सके एक कुछ शर्ता हन जना दा त्यान रखन दी लोड है होना आपका देख देहां कि जन हिती आचिका दे समाज लई की लाब हन सब तो पहला जो लाब है ओ एही है कि जन हिती आचिका सिद्धे तोरते हाई कोट जा सुप्रीम कोट विच दायर किती जा सकती है जिस दा मतलब एही है कि जनता दी समस्यानों दा हल छेती ते वदिया टंगना किता जा सकता है दूज्या नंबर है कि जन हितियाची का एक सोखा ते सस्ता तरीका है जिसनल जनता दी समस्यावादा ठोस हल कड्या जा सकता है नमबर तिन जो है जन हितियाची का एक एहजा सोखा तरीका है जिस विच जन हितियाची का कोट विच दायर करन लगे वकील नूभी एंगेज करन दी लोड नहीं जे कोई बंदा आप चावे तो वो अपने आप ही अदालत विच जन हितियाची का दायर कर सकता है इस तो बाद जन हितियाची का एक एहजा तरीका है जिस नाल समाज विच परभावी ते सकरातमक बदलाव लियाया जा सकता है एहे सारी गल हुई Public Interest Litigation जानी की जन हितियाची का पारे ते जे किसे नों कोई Legal Help चाहिए जा Legal Advice भी चाहिए ता मेरे दित्ते Mobile Numbers आते संपर्ग कर सकते हैं ता अन्यवाद